Welcome to my channel cookingbite 360। कैसे हैं प्यारे व्यूवर्स, उम्मीद करती हूँ आप सब खैर आफियत से होंगे। आज मैं आपके लिए बनाने जा रही हूँ crispy fried chicken. ये बहुत मज़े का चिकन बनता है, आप इसे ज़रूर ट्राई करें और बच्चों का तो ये फेवरेट है। चलें जी स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ्राई चिकन बनाने के लिए हम एक बाउल लेंगे और उसमें ऐड करेंगे 2 टेबलस्पून सोया सॉस। सोया सॉस डालने के बाद अब हम इसमें डालेंगे tomato ketchup 3 tablespoon, garlic paste 2 tablespoon. अब हम इसमें ऐड करेंगे जिंजर पेस्ट 2 टेबलस्पून और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें ऐड कर देंगे लेमन जूस 5 टेबलस्पून। ये फ्रेश लेमन जूस है। लेमन जूस डालने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे कुटी हुई लाल मिर्च 1 tablespoon, red chilli powder 1 tablespoon, paprika powder 2 tablespoon. अब हम इसमें ऐड करेंगे विनीगर 5 टेबलस्पून। मैं वाइट विनीगर यूज़ कर रही हूँ, आप ब्लैक विनीगर और एप्पल साइडर विनीगर भी यूज़ कर सकते हैं। इससे हमारे चिकन में बहुत अच्छा सा टेस्ट आ जाएगा। इन सब चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लें। मिक्स करने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे चिकन 2 केजी। ये मैंने लेग्स और चेस्ट के पीसीस ले लिए हैं, ये अब हम इसमें ऐड कर देंगे।
और इसे अच्छी तरह मसाले के अंदर मिक्स कर लें तो ताकि तमाम मसाला जो है वो चिकन पर अप्लाई हो जाए। मैं नमक डालना भूल गई थी, इसलिए मैं इसमें ऐड कर रही हूँ वन टेबल स्पून सॉल्ट। ये देखें जी, हमारा तमाम मसाला जो है वो चिकन के ऊपर अप्लाई हो चुका है। अब हम इसे पाँच से छः घंटे के लिए मैरिनेट होने के लिए रख देंगे। अब हम तैयार करते हैं इसकी कोटिंग। हम एक बाउल ले लेंगे और उसमें ऐड करेंगे टू एग और इन्हें अच्छी तरह से फेंट लेंगे। आप चाहें तो सिर्फ अंडे की सफ़ेदी भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैं पूरा एग ही यूज़ कर रही हूँ। अब हम इसमें ऐड करेंगे plain flour five tablespoon, salt one tablespoon, garlic powder one tablespoon, ginger powder one tablespoon और इसे मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से। इसमें हम डालेंगे वाटर हाफ कप। वाटर डालने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे paprika powder one tablespoon. Paprika powder डालने के बाद हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और एक स्मूथ सा पेस्ट बना लेंगे। ये देखें जी, हमारा पेस्ट तैयार हो चुका है। अब हम दूसरी साइड पर चिकन की कोटिंग तैयार कर लेते हैं। उसके लिए हमें चाहिए मैदा two cup, plain flour, corn flour half cup, salt half teaspoon. Salt डालने के बाद अब हम इसमें ऐड कर लेंगे पेपरिका पाउडर हाफ टी स्पून और इन सब चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे।
अब हम आते हैं अपनी फ्राई की तरफ। फ्राई करने के लिए हम एक पैन ले लेंगे। मैंने एक कढ़ाई ले ली है और उसमें डालेंगे ऑयल। ये देखें जी, चिकन हमारा जो जिसे मैंने पाँच से छः घंटे मैरिनेट किया था, तमाम मसाला जात चिकन में मिक्स हो चुके हैं। अब हम इसकी कोटिंग करेंगे। सबसे पहले चिकन का एक पीस ले लेंगे और उसको मैदे और कॉर्नफ्लोर के मिक्सर में अच्छी तरह से लगाएंगे और उसके बाद हम इसको डिप करेंगे जो हमने अपने अंडे का मिक्सचर बनाया था। और दोबारा से ही हम इसे दोबारा मैदे में और कॉर्नफ्लोर के मिक्सचर में दोबारा से लगाएंगे अच्छी तरह से। ये देखें जी, हमारी कोटिंग हो चुकी है। इसी तरह हम तमाम जो चिकन के पीसीस हैं उसकी कोटिंग कर लेंगे। अब हम इसे फ्राई करते हैं। ये देखिए जी, हमारा चिकन अच्छी तरह से फ्राई हो रहा है। इसे तकरीबन हम एक साइड से सेवन मिनट्स फ्राई करेंगे। ये देखिए, हमारे चिकन की एक साइड जो है वो अच्छी तरह से फ्राई हो चुकी है और देखें कितनी crispy chicken तैयार हो रही है। ये देखिए जी, हमारा चिकन जो है वो अच्छी तरह से फ्राई हो चुका है और कितना ज़बरदस्त कलर आया है। अब आते हैं इसकी प्लेटिंग की तरफ। ये देखें जी, चिकन तैयार है हमारा बिल्कुल। आप इसे ज़रूर ट्राई करें अपनी फैमिली के साथ, अपने बच्चों के साथ और अपनी फ्रेंड्स के साथ इसकी रेसिपी को ज़रूर शेयर करें। ये बहुत मज़े की रेसिपी है। अगर आपको मेरा काम पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ।